नमस्कार दोस्तों, मैं Muneesha Muneesha fashion hub boutique से welcome back to my channel. दोस्तों, आज हम आपके लिए लेके आए हैं खास वीडियो। इस वीडियो, ये वीडियो खास इसलिए है क्योंकि आज हम आपको दिखाएंगे कि अच्छे अच्छे पीस कैसे बनते हैं, कैसे हम एक शर्ट पर काम करते हैं, कैसे उस सूट को हम अच्छा बनाते हैं, वो सब दिखाने के लिए हमने आपके लिए तैयार की है ये वीडियो। जैसा कि आप मटेरियल देख रहे हो दोस्तों, ये सब कुछ मटेरियल रखा हुआ है। तो आज की डिज़ाइनिंग, आज की डिज़ाइनिंग हम नहीं करेंगे, मैं तो नहीं करूँगी, आज की डिज़ाइनिंग करेंगे आप लोग। इतना तो आप डेली वीडियो देख रहे हैं, सीख रहे हैं, तो आपने देखा ही होगा कि कैसे डिज़ाइनिंग करनी है कैसे नहीं। तो आप चूज करके बताओगे मुझे कैसे कैसे हमने डिज़ाइनिंग करनी है। लेसीज सब मटेरियल रखा हुआ है। अब वन बाय वन मैं आपको मटेरियल के बारे में बताऊंगी, बट डिज़ाइनिंग आप लोग करोगे, मैं डिज़ाइनिंग नहीं करूंगी। आप मुझे कमेंट करना, मैं तभी इस शर्ट की कटिंग करूंगी जब आप मुझे बताओगे कि ये ये अपने अपने राय दोगे कि क्या क्या यूज़ करना है। थोड़ा टेस्ट तो बनता है ना, क्या क्या आपको समझ में आ रहा है, डिज़ाइनिंग कहाँ तक पहुँची है, तो थोड़ा तो समझ में आना चाहिए। ये दोस्तों ऑर्गेंजा का सूट है। देखो ज़्यादातर लेडी सात हज़ार का सूट है भाई, हमारे लिए महंगा है, कॉस्टली है, सच्ची बात तो ये है। तो ये सात हज़ार का सूट है कस्टमर का। अब लेडीज़ क्या हो जाती है होपलेस कि इतना महंगा सूट है, हैवी सूट है, बनेगा कैसे। तो हमें घबराना नहीं है। इन सूटों को हम कैसे स्टिच करते हैं, क्या-क्या मटेरियल लगाते हैं इनके नीचे, वो सब हम इस वीडियो में आपको बताएंगे। बाकी देखो, हमें घबराना नहीं चाहिए, हमें पूरे हौसले और जज्बे से काम करना चाहिए, पेशेंस के साथ हमें काम करना चाहिए। और बैलेंस, फैमिली और बिजनेस में बैलेंस बनाना सीखिए कि हम कैसे काम कर सकते हैं और कैसे अपनी फैमिली को भी संभाल सकते हैं। दोस्तों मुझे ये बताइए, हमारे देश का पहला व्यक्ति कौन है? वो भी एक लेडी है, हमारे प्रेसिडेंट, राष्ट्रपति, आपको नाम तो पता ही होगा, द्रौपदी मुर्मू जी हमारे देश की राष्ट्रपति हैं। और इतना ही नहीं दोस्तों, हमारे देश का हिसाब किताब, बजट सब एक लेडी संभालती है, तो हमें तो बस बुटीक चलाना है, हमें तो बस बुटीक चलाना है और घर संभालना है, देश नहीं संभालना। हमें सिर्फ बुटीक चलाना है और घर संभालना है। दोस्तों आप देखिए, जो हमारे देश की फाइनेंस मिनिस्टर है निर्मला सीतारमन जी, जो हमारे देश का बजट संभालती है, पूरा हिसाब किताब देखते हैं, जब वो सब कुछ कर सकते हैं तो हम क्यों नहीं। मैं हर बार बोलती हूँ, दिल और दिमाग से हम स्वस्थ और मजबूत रहेंगे और अच्छे अच्छे पीस बनाकर अपने बुटीक को, अपने डिज़ाइनिंग को हम प्रेजेंट करेंगे। तो आज ये वीडियो मैं आज आपको कटिंग नहीं दिखा रही हूँ, मैं आज आपसे ये पूछ रही हूँ कि आप मुझे बताइए डिज़ाइनिंग में कि मुझे क्या-क्या इसमें चेंजेस करने चाहिए, कौन सी मैंने इस पर लेस लगानी चाहिए, कौन सा मैंने सिमर का फैब्रिक लगाना चाहिए। देखिए पहले मैं आपको बताती हूँ इस फैब्रिक के बारे में। ये ऑर्गेंजा है दोस्तों, और इस पर पूरे पर हैंडवर्क किया हुआ है, हैंडवर्क किया हुआ है, यानी कि सारा काम हाथ से किया हुआ है। इसमें मशीनी काम नहीं है, इसमें पूरा काम हाथ से किया हुआ है। हैंडवर्क है पूरे पे। ये फ्रंट पीस है। ये सिल्क में ये है ओपाड़ा सिल्क, जो कि इसकी बॉटम है। ये ओपाड़ा सिल्क है जो कि इसकी बॉटम है, बड़ी अच्छी लुक आ रही है। अब दोस्तों इसके नीचे हम क्या लगाएंगे, ये ऑर्गेंजा है तो जिसकी इसकी साइन भी अच्छी हो और ये बिल्कुल प्यारा पीस बने। अब हम इसके नीचे लगाएंगे कॉटन सेंटून। ये देखिए, ये होती है कॉटन सेंटून। ये बिल्कुल सॉफ्ट, बिल्कुल सॉफ्ट होती है, गर्मी में ठंडी, सर्दी में गर्म। कॉटन सेंटून बहुत अच्छी होती है। ये मैं वाइट रखती हूँ, जैसा सूट आता है वैसे ही डाई करा के कस्टमर के सूट में लगाती हूँ। ये मैं वाइट रखती हूँ, तो वाइट लेके हम इसको कोई से भी कलर में डाई करा सकते हैं। संटून दो प्रकार की दोस्तों संटून आती है, एक सिंथेटिक होती है, एक कॉटन संटून बोलते हैं। जो सिंथेटिक होती है वो कम आती है, सस्ती आती है, बट वो सिंथेटिक होती है, हर कस्टमर उसको नहीं डाल पाता और उसमें फिटिंग अच्छी नहीं आती। जो सिंथेटिक होती है उसमें फिटिंग बिल्कुल अच्छी नहीं आती। और गंजा के नीचे उसकी लुक अच्छी आ जाएगी बट उसकी फिटिंग अच्छी नहीं आएगी।
हम सिंथेटिक भी लगा सकते हैं बट उसकी फिटिंग अच्छी नहीं आएगी। अगर हम कॉटन शंटून लगाते हैं, ये हैवी होती है। आपने देखा होगा 1200 1300 की रेंज में जो सलवारें आती हैं वो कॉटन शंटून की होती हैं। वो बॉटम दे के रखते हैं, पैंट बनाओ, प्लाजो बनाओ, जो भी बनाओ। तो हम इसका यूज़ लाइनिंग यानी अस्तर के लिए करते हैं। तो दोस्तों ये चीज़ आपको पता चल गई है कि हम ऑर्गेंजा के नीचे क्या लगाएंगे। ये अब ऐसे ही जाएगी दोस्तों, प्रेस वगैरह होके तब इसकी कटिंग होएगी। इसको हम रख देते हैं, ये इसकी बॉटम होगी। तो अब देखिए नीचे इसके कटाव बने हुए हैं, नीचे इसके कटाव बने हुए हैं। नीचे हम इसमें क्या करेंगे ये आप मुझे बताइए। अब हम इसको सिंपल नहीं रख सकते, इसमें पूरा वर्क है, लेकिन फिर भी हम इस पर काम करेंगे। ये सात हज़ार का सूट है, हम इसको चौदह का तैयार करके देंगे। ये सात हज़ार का सूट है, लेकिन जब हम इसको तैयार करेंगे और कस्टमर इसको डाल लेगा तो ये चौदह हज़ार का बन जाएगा। नहीं नहीं, मेरी स्टिचिंग इतनी नहीं है कि ये कॉस्टली हो जाएगा, बट हम इसको तैयार ऐसे करेंगे, इसको एकदम ब्रांडेड पीस बनाएंगे। अब आप बताइए मुझे, अब जो ट्रेंड में लेसेज आई हुई है, ये हैंगिंग है, ये हैंगिंग है। हर कोई अपना अपना माइंड यूज करके बताइए कि हम क्या यूज कर सकते हैं इनका या नहीं। और ये गोटा पत्ती की बनी हुई है, इसका हम यूज कर सकते हैं या नहीं। या फिर दोस्तों पाइपिंग के लिए चौक में हम कौन सी लेस निकाल ले, समोसा लेस में कलर देख लीजिए, चूज कर लीजिए, कलर आप चूज करके बताएंगे। फर्स्ट सेकंड थर्ड स्क्रीनशॉट ले लीजिए और मुझे सेंड करना कि ये जाएगा। आप मुझे बताना कि अगर हम पाइपिंग डालते हैं तो कौन से कलर की हम इसमें पाइपिंग डाल लेंगे, या समोसा लेस की पाइपिंग डाल लें, या फिर ये फैब्रिक है दोस्तों, ये देखिए, थोड़ा छू के देखिए, ये सिमर का फैब्रिक है, ये सिमर का फैब्रिक है शाइनिंग वाला। इस फैब्रिक से ब्लाउज भी बनाए जाते हैं, बट हम इसका यूज़ पाइपिंग के लिए करेंगे। अब इसमें भी तीन चार कलर हैं, तो हम निकालते हैं एक ये, एक गोल्डन, लाइट गोल्डन, तो हम इसकी भी पाइपिंग डाल सकते हैं। तो दोस्तों आप बताइए कि हमें पाइपिंग इसके डालनी है, समोसा लेस लगानी है। अगर हम इसमें समोसा लेस डालेंगे तो हम कैसे डालेंगे? हम ऐसे गुम करके समोसा लेस लगाएंगे? नहीं, हम दोस्तों इसमें गुम करके समोसा लेस नहीं लगाएंगे। समोसा लेस हम फिनिशिंग पट्टी से गुम करेंगे। अब हमें फिनिशिंग पट्टी बनानी पड़ेगी, जो कॉटन सेंटून हम इसके नीचे लगाएंगे या बॉटम का जो फैब्रिक बचेगा उसे हम बिल्कुल भी वेस्ट नहीं करेंगे, एक एक टुकड़ा बचा के रखेंगे और उस पर हम लाइक्रा पेस्ट करेंगे, उस पर हम लाइक्रा पेस्ट करेंगे जो कि मैंने पहले भी दिखाया था। तब हम फिनिशिंग पट्टी बनाएंगे। ये सब चीज़ें मैं क्लास में आपको एक एक चीज़ बताऊंगी, स्टिचिंग का भी, डिज़ाइनिंग का भी, ड्रॉ का भी, हर चीज़, कलर कॉम्बिनेशन भी, कलर कंट्रास्ट भी, हर चीज़ बॉडी के अकॉर्डिंग सब डिज़ाइनिंग कैसे कैसे होती है। तो दोस्तों हम फिनिशिंग पट्टी के लिए लाइक्रा यूज़ करेंगे क्योंकि ये ऑर्गेंजा का फैब्रिक है। वैसे हम इसमें फ्यूजिंग पेपर की पेस्ट भी यूज़ कर सकते हैं, बट मैं यहाँ पर हैवी सूट है तो लाइक्रा, आप बताइए क्या करना है, लाइक्रा यूज़ करना है या फ्यूजिंग पेपर यूज़ करना है। तो ये मैंने आपको दिखाया है। अब दोस्तों ये देखिए, मेरे पास और भी पड़ी हुई है तो मुझे जो जो सही लगी मैंने निकाल दी। हम्म, ये, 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 तो ये देखिए, ये मैंने यूज़ करनी है पाइपिंग के लिए। अब हम पाइपिंग कंट्रास्ट में लगाएंगे या कॉम्बिनेशन में, ये मुझे बताइए आप। आप अच्छे से देख लीजिए, स्क्रीनशॉट ले लीजिए और मुझे बताइए कि हम पाइपिंग कंट्रास्ट में लगाएंगे या कॉम्बिनेशन में लगाएंगे। वो चूज आप करोगे क्योंकि सूट आपने देख लिया है। आप हमें बताएंगे कि आप कैसे लगाओगे, कंट्रास्ट में लगाओगे या कॉम्बिनेशन में लगाओगे। बाकी हम इस सूट को फिर रेडी करके आपको दिखाएंगे कि हमने इसको कैसे रेडी किया है। बाकी छोटे पीसेस भी देखो दोस्तों, मैं रखती हूँ, इतने छोटे छोटे पीसेस भी मैं वेस्ट नहीं करती। ये सब चीज़ें भी मैं संभाल कर रखती हूँ।
क्योंकि मैं इन छोटे छोटे पीसों से डिज़ाइनिंग करती हूँ और डिज़ाइनिंग बनाती हूँ। बड़े सुंदर सुंदर प्यारे पीस बन जाती हैं। तो सारा मटेरियल मैं संभाल कर रखती हूँ। बाकी मैंने आपको लेसिस, हाँ ये लेस भी बड़ी सुंदर है, ये देखो। अच्छा दोस्तों, आप ये मत समझ लेना कि मैं लेसें सेल कर रही हूँ। ये सेल के लिए नहीं है, ये मेरे बुटीक के लिए है। ये मटेरियल मैं खुद यूज़ करती हूँ अपने कस्टमरों के कपड़ों के लिए। तो आप ये मत समझ लेना कि मैं सेल के लिए आपको दिखा रही हूँ, तो मैं आपको समझा रही हूँ। बाकी आप समझ लीजिए। और मैंने आपको मटेरियल बताया है, लाइक्रा के बारे में बताया है। बाकी और कुछ आपको पूछना है तो आप कमेंट कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और अपने हौसले बुलंद रखिए और एक अच्छी डिज़ाइनर बनिए, एक अच्छा पीस। मैं चाहती हूँ कि आप सीख कर अपनी प्यारी प्यारी ड्रेसेस बनाए और मुझे पिक सेंड करें और मैं पूरे प्राउड के साथ कह सकूं कि वाह, ये देखो कितना प्यारा पीस बना है। तो आप मेरे साथ जुड़िए, बने रहे। जल्दी क्लासेस शुरू करेंगे और नेक्स्ट वीडियो में आपसे मिलते हैं। कल मिलते हैं, तब तक के लिए नमस्कार।